जी नमस्कार सार आज हम फिर से आ गये हैं वेशाली एलक्टिक अलंड इस्पेड़ पे अनुजभाई के पास और आज हम देखते हैं कि वो हमें क्या नया दिखाने वाले हैं आज वो हमें दिखाने वाले हैं ilectic geyser और gas geyser से related समान जो भी repairing के अंदर काम आता है मैं आपको दिखाता हूं कि वो हमें क्या दिखाने वाले हैं शुरूर में थोड़ी सी एक छलक में आपको दिखाना चाहता हूं आप देखिये कि इसके अंदर वो कह के चीज़ हमें जैसा कि आप लोग आप सभी भाईयों का भरपूर सहयोग और प्यार मिल रहा है तो आज हम एक नई वीडियो शुरू करते हैं जो कि आपको इस आने वाले सीजन के अंदर जो कि सर्दियों का सीजन आ रहा है उसमें बहुत ज्यादा हेल्फुल होगी तो यह आप सब देख सक वह लिएगा तो नउसुरक दोनों किसम बचा मिलेगा इसमें चायब स्टील का लेना चाहिए ब्रास का लेना चाहिए ब्रास लेगा इसमें रिकार्ड का बजाच का ऊश्या का सब तरीके के बाज मारे पूसरी का मिल जाएगे उसके बाद इनलेट आउटलेट के पाइपस होते हैं जैसा कि आप यह देख सकते हैं इसमें डेट फिट, दो फिट, तीन फिट जैसा आपको requirement है उसी विशाब से सभी तरीके का पाइप आपको अविलेबल हो जाएगा उसके बाद आप यह देख सकते हैं गीधर के element हैं और और बी इतने भी प्रकार के element आते हैं जैसे उशा के बजाज के कैनिस्तार में सभी प्रकार के element में विल जाएंगा जो कि हमने अपनी पिछली वीडियो बनाई थी अपनी जो खाली एलिमेंट की ही video थी अगर आप चाहें तो उस वीडियो में जाकर उन सभी आलिमेंटों के बारे में जानकारी ले सकते हैं उसके बाद हम बात करेंगे गीजर के थर्मोसेट के बारे में यह साथ इंची ग्यारा इंची थर्मोसेट होता है यह प्लेन होता है और इसमें रीसेट वाले भी होते हैं थर्मोसेट इसके बाद हम बात करेंगे यह वाला थर् उसके बाद हम बात करेंगे गएस गीजर से रिलेटीद आइटमों के बारे में जैसा कि आप यह देख सकते हैं गैस घीजर में हम सबसे बहले बात करेंगे अपना circuit के बारे में जो गैस घीजर के अंदर circuit लगता है उसके बाद यह cell box है गैस घीजर के अंदर जो battery box कर लाता है उसके बाद सबसे important item यह घीजर की assembly है जो की अंदर पूरा जो water level है सबको मतलब करती है उसके बाद आप यह दे कि उसके बाद यह टी ओपी आप देख सकते हैं जो भी डिग्री कि आपको चाहिए 75 की 85 की सब तरीके की मिलेगी इसके बाद यह नोजल आप देख सकते हैं गैद गीजर के अंदर तो गैज गीजर के अंदर यह सब आइटम हैं जो सबसे ज़्यादा फास्ट मुविंग पीके जी